Hello students, class 10th mathematics का फोर्थ चैप्टर कर रहे हैं, QUADRATIC EQUATIONS, right. Last class में देखा NATURE OF ROOTS, right, मतलब कैसे पता लगाएँगे रियल एंड डिस्टिंक्ट रूट होगा, रियल एंड इक्वल रूट होगा या फिर नो रियल रूट्स। इतना कर चुके हैं, राइट, आज आगे करेंगे। ओके, बोर्ड पे आते हैं। फाइन, एक क्वेश्चन लिखता हूं मैं, शीट में से एक क्वेश्चन है। Okay, two x square minus ten x plus k equals to zero. Equation लिख दी है, करना क्या है ये नहीं लिखा है, बोल देता हूं। ओके फाइन, यहां पर क्या करना है देखो, यहां पर आपको क्वेश्चन में गिवन है कि रियल एंड इक्वल रूट्स है, पता नहीं लगाना है, गिवन है। The given quadratic equation has real and equal roots, तो फिर पता क्या लगाना है, find the value of k, हमें के की वैल्यू निकालनी, ठीक है। करें शुरू, चलिए कैसे करेंगे देखिएगा। सबसे पहला काम, इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करेंगे। Two x square plus minus ten x plus k equals to zero, right. Standard form याद है ना, a x square plus b x plus c equals to zero, right. Left hand side में तीन टर्म्स होनी चाहिए, वन टू थ्री, तीन टर्म्स हैं, one two three. X square के साथ मतलब ए, यहां पर एक्स स्क्वायर के साथ टू फर्स्ट टर्म, एक्स के साथ बी, एक्स के साथ minus ten second term, c k third term. सबके बीच में प्लस का साइन है तो इधर सबके बीच में प्लस का साइन, पहले नहीं था अब कर दिया है। ब्रैकेट खोलेंगे तो यही आ जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। Now by comparing above quadratic equation with ax square plus bx plus c equals to 0, we get, compare करते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म से, तो यहां पर आ गया x square के साथ a, x square के साथ 2, तो a equals to 2, x के साथ b, x के साथ माइनस टेन, तो b equals to minus ten, right. K c, तो c equals to कितना आ गया k।
सब वैसा ही चल रहा है जैसे लास्ट क्लास में चल रहा था। ठीक है, इसको रब कर देते हैं, आगे चलते हैं। अब हम लोग यहाँ पर d का फॉर्मूला लिखेंगे, d equals to b square minus four a c. ठीक है, b की वैल्यू कितनी है? माइनस टेन, माइनस टेन का स्क्वायर, फोर इंटू ए की वैल्यू कितनी है? टू, सी की वैल्यू कितनी है? के, तो आ जाएगा हंड्रेड माइनस एट के, ये डी की वैल्यू आ गई। अब हमें यहाँ पर पता नहीं लगाना, क्वेश्चन में गिवन है। क्या गिवन है? The given quadratic equation has real and equal roots. ठीक है, fine. The given quadratic equation has real and equal roots, ऐसा दे रखा है, बोला हुआ है हमें कि इक्वल रूट्स है। तो अगर इक्वल रूट्स होगा तो d equals to क्या हो जाएगा? जीरो। हमने पढ़ा लास्ट क्लास में, क्योंकि इक्वल रूट्स तभी हो सकते हैं जब d की वैल्यू क्या आनी चाहिए? जीरो, तो ही होगा, राइट। ठीक है, अगर d की वैल्यू जीरो आनी चाहिए तो हम ऐसा लिख दें फिर hundred minus eight k equals to zero. D की वैल्यू यही तो है, तो ये जीरो की इक्वल हो जाएगी। ठीक है, चलिए आगे जगह नहीं है, आप लिख लें। ठीक है, फिर मैं रब करके आगे बता दूँ। चलिए जी, अब आगे करते हैं यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर आ जाएगा hundred minus eight k equals to zero, दोबारा लिख देता हूँ, फिर इसको इधर ले आते हैं, तो हंड्रेड इक्वल्स टू क्या आ जाएगा? एट के, और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एट के इक्वल्स टू हंड्रेड। पूरा R H S L H S बन जाए, पूरा L H S R H S बन जाए, तो साइन चेंज नहीं होंगे, है ना। अच्छा, इधर आ जाएगा k equals to hundred upon eight, जितना कैंसिल हो सकता है उतना कर लें, राइट। फोर से कर लें, four into twenty five hundred, four into two eight, right. तो के इक्वल्स टू कितना आ गया? ट्वेंटी फाइव अपॉन टू। ठीक है, तो इस तरह से हमने क्या करा, यहाँ पर k की वैल्यू निकाल ली। लास्ट में स्टेटमेंट और लिख देते हैं ताकि हमारा आंसर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलिए लिखते हैं यहाँ पर, for k equals to 25 by 2 the given quadratic equation will have real and equal roots. इस तरह से हमारा स्टेटमेंट पूरा हुआ। तो क्वेश्चन में हमें दे रखा था रियल एंड इक्वल रूट्स हैं और k की वैल्यू निकालनी, तो हमने यहाँ पर निकाला। ठीक है, पॉज करके आप लिखिए, एक और क्वेश्चन करेंगे, राइट। चलिए भाई करते हैं इसके क्वेश्चंस और करेंगे ताकि हमें टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाए, कौन सा क्वेश्चन कैसे करना है, किस तरीके से करना है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिखता हूँ शीट पे से, nine x square plus three k x plus four equals to zero, right? Again, it is given in the question that the given quadratic equation has real and equal roots. Now what we have to do, we have to find out the value of k, right? हमें k की वैल्यू निकालनी है। निकालें k की वैल्यू। स्टैंडर्ड फॉर्म में ये है, मैंने बता दिया था लास्ट क्वेश्चन में कैसे चेक करना है, ऑलरेडी स्टैंडर्ड फॉर्म में है, तो हम लिख देते हैं by comparing above quadratic equation with ax square plus bx plus c equals to 0, we get x square के साथ a, x square के साथ 9, तो a equals to 9, x के साथ b, x के साथ 3k, तो b की वैल्यू कितनी है 3k, c 4, तो c की वैल्यू कितनी आ जाएगी 4, राइट। अब हम फॉर्मूला लिखते हैं, d equals to b square minus four A C, ठीक है, वैल्यू रखते हैं यहाँ पर B की जगह वैल्यू आ जाएगा थ्री के स्क्वायर, ठीक है। फिर माइनस का साइन फोर इंटू ए, ए की वैल्यू नाइन एंड सी की वैल्यू फोर, ठीक है। थ्री के स्क्वायर, दोनों का स्क्वायर होगा, थ्री का भी स्क्वायर होगा, के का भी स्क्वायर होगा, तो कितना आ जाएगा नाइन के स्क्वायर, ठीक है, राइट। चलिए अब मल्टीप्लाई कर लेते हैं, right. Four into nine thirty six, thirty six into four, तो four into six twenty four, four carry two twelve, तो कितना आ जाएगा वन फोर्टी फोर, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई वन फोर्टी फोर, ठीक है। चलिए अब हमारे पास ये किसकी वैल्यू आ गई, डी की वैल्यू आई, राइट। अब हमें क्वेश्चन में दे रखा है the given quadratic equation has real and equal roots, ऐसा गिवन है, राइट। अगर ऐसा है तो d equals to क्या आएगा, जीरो। क्यों? क्योंकि रियल एंड इक्वल रूट्स तो तभी हो सकता है जब d की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। ओके, अगर d की वैल्यू जीरो होगी मतलब nine k square minus one forty four equals to क्या होगा, जीरो, ठीक है। इसको उधर ले जाते हैं, nine k square equals to one forty four, ठीक है, fine. K square equals to one forty four upon nine, ये इधर आ जाएगा, ठीक है। अब यहां तो स्क्वायर है, हमें तो k की वैल्यू चाहिए, राइट। तो हम दोनों तरफ क्या ले लेंगे, स्क्वायर रूट, जैसे हमने लास्ट चैप्टर में भी किया था, दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लेंगे। By taking square root on both the sides, right. इसके ऊपर स्क्वायर है तो ये तो बाहर आ जाएगा। अच्छा, इसको हम ऐसा लिख दें क्या, ट्वेल्व अपॉन थ्री का होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना। ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो हमने इस तरह से लिख दिया होल स्क्वायर, लिख सकते हैं ऐसा, ठीक है, फाइन। चलिए अब आप देखिएगा हमने आ, लास्ट क्लास में, दैट मीन्स लास्ट क्लास तो नहीं बोलेंगे, लास्ट चैप्टर में कुछ किया था, वही मैं यहाँ पर करने जा रहा हूँ, राइट। तो k की वैल्यू यहाँ पर क्या आ गई, twelve upon three, okay right. तो मैं कुछ इसको इस तरह से करूंगा, k इक्वल्स टू, राइट, अब इसके ऊपर भी स्क्वायर है तो बाहर आ जाएगा ये, ठीक है राइट, बाहर आ गया। तो मैं इसके आगे लगाऊंगा प्लस माइनस, राइट, समझ गया ना मेरी बात, प्लस माइनस लगाऊंगा, ऐसा हमने लीनियर इक्वेशन में भी किया था, ठीक है राइट। अब प्लस माइनस भाई क्यों लगाऊंगा बताता हूं अभी, ठीक है। K equals to plus minus three into four twelve, right. Plus minus का मतलब k की वैल्यू प्लस भी हो सकती है, k की वैल्यू माइनस भी हो सकती है, राइट। तो देयरफॉर यहां पर आंसर क्या बोलेंगे, k इक्वल्स टू फोर और k इक्वल्स टू माइनस फोर। तो ये आपका आंसर आया, ठीक है। अब ये प्लस माइनस कैसे आया, पहले भी बताया था, अभी दोबारा समझाता हूं, ठीक है। जैसे आप देखें हमारे पास के स्क्वायर इक्वल्स टू क्या था, 144 अपॉन नाइन। तो हमने ऐसा माना कि ये 12 अपॉन थ्री का स्क्वायर है, राइट। दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लिया, स्क्वायर रूट हट जाएगा तो k इक्वल्स टू 12 अपॉन थ्री हो गया, तो हमारा आंसर क्या आ गया, 4, थ्री इंटू फोर ट्वेल्व। बट सवाल ये उठता है कि भाई मैं इसको ऐसे क्यों मानूं, मैं ऐसे भी तो मान सकता हूं। K square equals to one forty four upon nine था, तो मैं इसको ऐसे भी तो मान सकता हूं कि माइनस ट्वेल्व बाय थ्री का स्क्वायर, समझ रहे हैं। आपने इसको क्या ले लिया था, पॉजिटिव ले लिया था, पर आप माइनस भी तो ले सकते हो। माइनस के ऊपर भी स्क्वायर आएगा तो क्या आ जाएगा, पॉजिटिव ही आएगा। तो अगर आप माइनस लेते हो तो आंसर क्या आ जाएगा, minus twelve upon three, that is minus four, right. तो अगर आप ट्वेल्व अपॉन थ्री का स्क्वायर लोगे तो भी ये आएगा, राइट। अगर आप माइनस ट्वेल्व अपॉन थ्री का स्क्वायर लोगे तो भी ये आएगा। तो हमें क्या पता कि ये किसका स्क्वायर है, इसका है या इसका है, इसलिए हमने क्या किया, दोनों ही आंसर्स यहां पर ले लिए। बस में आ गई, ठीक है। तो आप चाहे तो प्लस माइनस यहां से लगा लें, राइट, या फिर आप यहां पे लगा लें। इतनी बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है, राइट। इसलिए हमने यहां पर किसमें लिखा कि आंसर प्लस भी हो सकता है, आंसर माइनस भी हो सकता है। तो इस वजह से हमारे पास के के दो आंसर आएंगे। इसके बाद आप स्टेटमेंट लिखेंगे, ठीक है, राइट, फाइन, और आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। मैं बोर्ड पे से हटता हूं, ठीक है, आप इसको लिख लें, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे।
चलिए भाई, साथ साथ में लिखते जाइएगा, ठीक है। इवन आप बीच बीच में पॉज करें लेक्चर को, ऐसा नहीं कि पूरा क्वेश्चन होने के बाद ही करें, आप बीच बीच में भी कॉपी करें तो आपकी आंखों को रेस्ट भी मिलेगा, ठीक है, राइट, और आपको और अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। चलिए करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं शीट में से। K plus one x square minus twice of k minus one x plus one equals to zero, ठीक है। अगेन क्वेश्चन वही है, it has real and equal roots, ठीक है, इसमें रियल और इक्वल रूट्स हैं, हमें क्या निकालना है, के की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। सबसे पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करेंगे, राइट, तो माइनस नहीं चलेगा, इसको तो प्लस करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा तो इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। अंदर छोटा ब्रैकेट था इसलिए मैंने बड़ा ब्रैकेट यूज कर लिया, बिग ब्रैकेट, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो दोबारा ये आ जाएगा plus one equals to zero. अब ये स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया है, कंपेयर करते हैं, ठीक है, right, by comparing above quadratic equation with standard form, that is ax square plus bx plus c equals to 0, we get, ठीक है, लिखें x square के साथ a, x square के साथ k plus 1, तो लिख देते हैं a equals to k plus 1, x के साथ b, x के साथ ये एक्सप्रेशन है, इसको लिख देते हैं minus twice of k minus one, ये b की वैल्यू, ठीक है। फिर है c, फिर है 1, तो c इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 1। ओके, चलिए अब हमारे पास d वाला जो फॉर्मूला है b square minus four a c, right, तो b ये रहा भाई, ठीक है, right, minus twice of k minus one whole square, four into k plus one और सी की जगह क्या आ जाएगा? वन। ओके, चलिए अब आप देखो स्क्वायर होगा तो इसका भी होगा, इसका भी होगा, दोनों के बीच में कोई साइन नहीं है तो मल्टीप्लाई का साइन, तो इसका स्क्वायर होगा तो टू का स्क्वायर कितना आ जाएगा? फोर, और ये आ जाएगा के माइनस वन स्क्वायर। ठीक है जी, minus four into k plus one, right. Solve कर लें, चलिए सॉल्व करते हैं। फोर, ओके, इस ब्रैकेट को ओपन करते हैं, ओके फाइन, तो a minus b whole square, तो क्या आ जाएगा? K square minus two k plus one, और ये as it is four k plus one, ठीक है, राइट। आ, सबको फॉर्मूला याद है ना, a minus b whole square formula, ठीक है, राइट। आ, मैं एक स्टेप और लिखता हूँ, फिर इसको बता दूंगा इधर रब करके, ठीक है। इन दोनों में से फोर कॉमन ले लेते हैं, तो क्या बचेगा? K square minus two k plus one, four तो ले लिया कॉमन दोनों में से, है ना, ये वाला फोर भी ले लिया, ये वाला फोर भी ले लिया। अब इधर माइनस साइन है, ब्रैकेट खोलेंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, माइनस के माइनस वन, ठीक है। चलो आप इतना लिखो, फिर मैं रब करता हूं। ओके ओके, अब आप देखो ये फॉर्मूला, ठीक है, राइट। तो फॉर्मूला कौन सा अप्लाई किया हमने? ये वाला, a minus b whole square. तो क्या होता है, फर्स्ट वाले का square minus two into first and second plus second वाले का स्क्वायर। तो देखो यहां पर ये तो दे रखा है k minus one whole square, तो फर्स्ट वाले का square minus two into first into second plus second वाले का स्क्वायर। तो वही आगे देखो k square minus two k plus one, right. मैं हर एक चीज बता रहा हूं because आप मेरे सामने नहीं बैठे हो तो मुझे पता नहीं है कि भाई किसको ये चीज आती है किसको नहीं आती है, इसलिए राइट हम लोग क्लास को स्लो करके हर एक चीज बता रहे हैं। ओके, अगर आती है तो अच्छी बात है, नहीं आती है तो आ गई होगी। ओके फाइन, आगे चलते हैं भाई। हम यहां तक पहुंच चुके थे, है ना, मैंने इस बात को समझाया, यहां तक पहुंच गए। फाइन, तो ये हमारी d की वैल्यू चल रही है अभी भी, तो d इक्वल्स टू फोर, मैंने ऐसा बिग ब्रैकेट लगा रखा है, k square अब आप देखो, ये तो हो गया माइनस टू के माइनस के, दोनों सेम वेरिएबल हैं तो प्लस माइनस हो सकते हैं। इसके आगे कुछ नहीं है तो वन, तो कितना आ जाएगा? माइनस थ्री के, समझ गए ना? माइनस टू के माइनस वन के, माइनस माइनस प्लस होता है तो माइनस थ्री के पर साइन माइनस का रहेगा, तो ये काउंट हो गए, और वन माइनस वन तो ये तो आपस में क्या हो गए? कैंसिल। ठीक है, तो ये हमारी क्या आ गई? डी की वैल्यू आ गई। ओके, चलिए, बट हमें यहां पर डी की वैल्यू नहीं निकालनी है, हमें तो के की वैल्यू निकालनी है। और क्वेश्चन में क्या दे रखा है? It has real and equal roots. तो यहां पे लिखता हूं, the given quadratic equation, right, has real and equal roots. Real and equal roots है, राइट? तो रियल एंड इक्वल रूट्स की कंडीशन क्या होती है? D equals to zero, right? तभी होगा, अदरवाइज नहीं होगा। फाइन, चलिए, तो d की वैल्यू यहां पर क्या है? Four, k square minus three k equals to zero. Okay, अब ये फोर इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाकर जीरो अपॉन फोर, इधर जाके डिवाइड हो जाएगा तो जीरो अपॉन फोर जीरो, तो क्या आ गया? K square minus three k equals to zero. Okay, अब आपको दिख रहा होगा आंसर हमारा आने ही वाला है। चलिए करते हैं आगे। अब आप देखो, इन दोनों में से k कॉमन ले लेते हैं, तो क्या आ जाएगा? K into k minus three equals to zero. तो देखो वही सिचुएशन आ गई, यहां पर दो एक्सप्रेशन मल्टीप्लाई हो रहे हैं, आंसर जीरो आ रहा है, तो इन दोनों में से कोई एक जीरो है, हमें नहीं पता, तो हम क्या लिख देंगे? इधर k इक्वल्स टू जीरो और k minus three equals to zero. या तो ये जीरो होगा या फिर ये जीरो होगा, राइट? अगर ये जीरो होगा तो k की वैल्यू क्या आ गई? जीरो, और अगर ये जीरो होगा तो k की वैल्यू क्या आ गई? थ्री।
ठीक है, फाइन। स्टेटमेंट लिख दो आप नीचे, right, for k equals to 0 और 3, मैं लिख चुका हूं स्टेटमेंट, दोबारा नहीं लिखूंगा। For k equals to 0 और 3, the given quadratic equation has real and equal roots, right. I hope आज का टॉपिक समझ में आया होगा। इसके साथ वर्कशीट है, वो जरूर करिएगा। नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हमारा वो भी यही होगा। Next topic means next class में। ओके फाइन, तो वर्कशीट जरूर करिएगा और तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और सबसे इंपॉर्टेंट अपना ध्यान रखें। बाय।